हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल educational kranti में। दोस्तों यहाँ पर एक नई vacancy आपके लिए यहाँ पर लेकर आए हैं। यहाँ पर दोस्तों आप पोस्ट देख सकते हैं, senior personal assistant, senior assistant, इसके अलावा udc असिस्टेंट, इसके अलावा लेबोरेटरी असिस्टेंट, इसके अलावा यहाँ पर जूनियर असिस्टेंट की भी पोस्ट है। साथ साथ laboratory attendant, laboratory attendant, physical physics और यहाँ पर लाइब्रेरी असिस्टेंट अटेंडेंट की भी पोस्ट है। पोस्ट आप पर टोटल यहाँ पर देख पा रहे होंगे। साथ साथ एज लिमिट भी, एज का क्राइटेरिया भी देख पा रहे होंगे। सत्ताईस साल यहाँ पर सबसे कम जूनियर असिस्टेंट के लिए है, बाकी तीस साल यहाँ पर रहेगी लाइब्रेरी लेबोरेटरी के लिए, बाकी पैंतीस साल यहाँ पर जो है सीनियर असिस्टेंट और यहाँ पर जो है सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए रहने वाली है। पे लेवल देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है पोस्ट वाइज दिया गया है। इसके अलावा योग्यताएँ देखें तो सबसे पहले दोस्तों सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए देखेंगे तो यहाँ पर बैचलर डिग्री मांगी गई है। बैचलर डिग्री के साथ साथ तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है। इसके अलावा स्किल भी यहाँ पर मांगी गई है, आपको यहाँ पर डिक्टेट करना आना चाहिए, स्टेनोग्राफी आपको आनी चाहिए, typing भी आनी चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर सीनियर असिस्टेंट की बात करें तो सीनियर असिस्टेंट में यहाँ पर जो है ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट आप हो सकते हैं। असिस्टेंट की बात करेंगे तो असिस्टेंट में आपके ग्रेजुएशन होने चाहिए। जूनियर असिस्टेंट की बात करेंगे तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर जो है ट्वेल्थ होना चाहिए। ट्वेल्थ के साथ आपकी typing स्पीड यदि आपकी है पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश में या तीस वर्ड पर मिनट हिंदी में, जो कि टाइपराइटिंग थ्रू कंप्यूटर कंप्यूटर पर होनी चाहिए, तो दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा लेबोरेटरी असिस्टेंट या फिजिक्स के लिए आपके पास ट्वेल्थ होना चाहिए, जो कि साइंस सब्जेक्ट से हो। इसके अलावा यहाँ पर ग्रेजुएशन भी हो तो चल जाएगा। इसके अलावा लेबोरेटरी अटेंडेंट की पोस्ट है जिसमें कि फिजिक्स से है और यहाँ पर भी टेंथ मांगी गई है, जो कि साइंस सब्जेक्ट आपका होना चाहिए। लेबोरेटरी अटेंडेंट केमिस्ट्री के लिए भी टेंथ मांगी गई है। लाइब्रेरी अटेंडेंट के लिए दोस्तों यहाँ पर टेंथ मांगी गई है। साथ ही साथ दोस्तों आपके पास सर्टिफिकेट मांगा गया है लाइब्रेरी साइंस का। इसके अलावा दोस्तों इन पोस्टों के जो फॉर्म है वो यहाँ पर आपको भरने होंगे, जो कि ऑनलाइन भराए जाएंगे और साथ साथ ऑफलाइन आपको मोड में आपको भेजने भी होंगे। इसके फॉर्म भरना यहाँ पर शुरू हो चुके हैं दोस्तों। इसकी एप्लीकेशन फ़ीस जो रहेगी वो यहाँ पर पाँच सौ रुपये जनरल और ओबीसी रहेगी। इसके अलावा एस टी एस सी यहाँ पर ढाई सौ रुपये रहने वाली है। फीमेल कैंडिडेट को नो कोई भी फीस नहीं लग रही, ये एक बहुत बड़ी यहाँ पर जो है बात यहाँ पर रहने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं आप इस vacancy के अंतर्गत जो फीस रिफंड की बात की गई है यदि vacancy कैंसिल होती है। साथ साथ दोस्तों S T S C O B C को जो भी फ़ायदे मिलते हैं एज से लेकर वो सारे के सारे यहाँ पर दिए जाएंगे, ये बात भी यहाँ पर क्लियर की गई है। तो दोस्तों आप यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट जो है वो यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई करने की दो दिसंबर यहाँ पर आपकी लास्ट डेट है। तो दो दिसंबर से पहले ही यहाँ पर अप्लाई करिएगा। ये जो vacancy जो निकाली गई है वो दोस्तों आपकी निकाली गई है यहाँ पर Motilal Nehru college, Motilal nehru college जो कि delhi university के अंतर्गत यहाँ पर आता है और इसी के अंतर्गत ये vacancy निकाली गई है। साथ साथ पहले भी इसके अंतर्गत vacancy निकाली गई है, वो जानकारी हमारे चैनल पर मौजूद है। एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है delhi university करके, आप उसे जाकर भी यहाँ पर देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों और भी नई जानकारी के साथ। आप हमारे चैनल पर यहाँ पर बने रहें इसी प्रकार की जानकारी के लिए। धन्यवाद, जय हिंद।